Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो शेयर करने वाली हूँ, वो भी है tips एंड tricks के। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप करके देखोगे ना तो कोई सा भी tips आप मिस कर सकते हो और क्या पता आपका लिए बहुत ज़्यादा काम का भी हो। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो चलो स्टार्ट करते हैं tip number one. Tip number one है वह है इस तरह से कोट से लेके, सर्दियों का मौसम चल रहा है, इस तरह के कोट तो हम सभी पहनते हैं और उनमें इस तरह से केप भी लगी रहती है और केप लग रहती है उस केप में इस तरह से लेस भी लगी रहती है, लेस डली हुई रहती है। तो कभी कभी बार क्या होता है, एक तरफ तो पूरी लेस निकल जाती है और एक तरफ बिल्कुल भी नहीं रहती है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आती है और ये अंदर चली जाती है और फिर बाद में हमें इसको डालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम ना हो उसके लिए मैं बहुत ही अच्छी सी ट्रिक आपको बताने वाली हूँ। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा क्योंकि एक से बढ़ के एक tips एंड tricks मैं बताऊंगी। पूरा वीडियो देखोगे जब भी आपको समझ में आएगा। तो जो मैं मैं पहली टिप बता रही हूँ ना, ये भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम की होगी, उम्मीद करती हूँ आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद भी आएगी। तो इस तरह से आपको बराबर में ये लेस कर लेनी है और फिर बाद में आपको क्या करना है, इसको इस तरह से आपको फोल्ड करना है। तो गाइस जहाँ ध्यान से देखिएगा, देखने आप मैं जो बोल रही हूँ उसकी बजाय आप इसको देखने में ज़्यादा फोकस करिएगा जब भी आपको समझ में आएगा। तो इस तरह से आपको फोल्ड कर लेना है, ये सिंपल इस तरह से फोल्ड कर लेना है और इस तरह से आपको घुमा लेना है। इस तरह से घुमा के और फिर बाद में इसको नीचे से साइड से लेके आना है, इसको लेस को इस तरह से नीचे से लेके आना है और जहां हमने इसको फोल्ड किया ना उसमें सिंपली आपको इसमें डाल देना है। इस तरह से डाल दोगे और फिर बाद में एक बहुत ही अच्छी सी नोट लग जाएगी। इस तरह से डालिएगा और फिर बाद में इसको हल्का सा खींचिएगा, ज़्यादा तेज़ से मत खींचिएगा, हल्का सा खींचना है। और जहाँ से हमने इसको फोल्ड कर लेना है, फोल्ड किया है ना, वहाँ से ही हल्का सा और थोड़ा सा इसको खींचना है। इस तरह से खींच के और इसको थोड़ा सा इस तरह से घुमा देना है। इसको घुमा दीजिएगा, जो हमने इसको खींचा है उसको हल्का सा इस तरह से घुमा देना है और फिर उसी लेस को आप दोबारा से इसमें डाल दीजिएगा और फिर बाद में इसको हल्का सा खींचेगा, बहुत ही अच्छी सी डिजाइन निकल के आएगी और बहुत ही अच्छा सा हमारा नोट भी लग जाएगा और डिजाइन में दिखेगा नोट हमने लगाया है जो, लेकिन इसमें अच्छे से ये डिजाइन दिख नहीं पा रही क्योंकि ये रंगीन वाली लेस है। यदि सिंपल वाइट वाली होगी ना तो उसमें बहुत ही अच्छी नज़र आएगी इसकी जो इसमें डिजाइन डली है। तो यदि आपको अभी नहीं समझ में आया तो दोबारा एक दूसरी पे भी मैं आपको करके बता दूंगी, आपको बड़े अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो देखिएगा इस, इस तरह से सिंपली आपको कर लेना है फोल्ड, इस तरह से फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करके और फिर बाद में दोबारा से इसको नीचे से इस तरह से घुमा देना है। इस तरह से घुमा के और फिर बाद में ऊपर से लेके और इसमें डाल देना है। जहाँ से हमने इसको फोल्ड किया ना वहाँ से डाल देना है, हल्का से इसको खींच लेना है और जहाँ फोल्ड कर रखा उसको थोड़ा सा हल्का सा लेके और खींच के और इस तरह से इसको टर्न कर लेना है, घुमा लेना है और फिर इसमें डाल देना है। तो ये देखिएगा इस बड़ी आसानी से ये इसको खींच लेना है, बड़ी आसानी से इसके नोट लग जाएगा और डिजाइन के रूप में लगेगा, डिजाइन भी लगेगी और हमारा नोट भी लग जाएगा। और आपकी इस तरह से लेस है जो इस तरह से दोबारा से अंदर नहीं जाएगी, एक तरफ चले जाती है और एक तरफ रहती ही नहीं है। इस तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली, क्योंकि इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है तो डालने में हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है और कई बार तो क्या होता है कि लेस भी खो जाती है और फिर हमारे केप किसी काम का भी नहीं रहता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको आ रही है तो तुरंत आप जाके अपने बच्चे की इस तरह से केप पे लेस इस तरह से लगा दीजिए नोट। आपके बच्चों की जो केप है ना, उसकी जो लेस है वो बिल्कुल भी नहीं खोने वाली है। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छी अच्छी आगे भी बहुत ही अच्छी अच्छी टिप शेयर करूँगी। तो अब है नेक्स्ट टिप है, वो भी है लोअर से लेके। तो इस तरह के लोअर हमारे बड़े हो गए, बच्चे हो गए, सभी पहनते हैं, लेकिन एक मेरे पे पुराना सा लोअर पड़ा हुआ था तो उसी में आपको मैं करके दिखा रही हूँ। यदि बच्चे के अच्छे वाले लोअर होते हैं ना, उनमें भी क्या होता है कि इस तरह की लेस डली हुई रहती है और फिर बाद में कई बार क्या होता है कि इसके अंदर की रबड़ भी ख़राब हो जाती है और इस तरह की लेस डली रहती है तो बच्चों से, आप सभी को पता है बड़े तो लगा लेते हैं लेकिन बच्चों से नहीं लग पाती है और वो परेशान होते रहते हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरह से आपको बराबर में लेस कर लेनी है। इस तरह से बराबर में लेस करके और दूसरी एक लेस लेनी है और हल्का से इस तरह से नोट लगा देना है, ज़्यादा नहीं खींचना है, ढीला सा ही रखना है और दूसरा वाला भी इसी तरीके से आपको इसका नोट लगा देना है। और फिर बाद में आपको बहुत ही अच्छा सा मैं बताने वाली हूँ, आपके बच्चों को नोट लगाने की दिक्कत ही नहीं आएगी और वो आराम से पहन लेंगे, बंद कर लेंगे, आराम से खोल भी लेंगे। तो ये देखिएगा इसे मैंने दोनों तरफ इस तरह से नोट लगा लिया है, हल्का सा, क्योंकि ढीला ढीला लगाया है हमने, खींच के इस पर नहीं लगाया है, देख सकते हो। अब ये लेस हमने इसके लेस लगा ली ना, इसके छोर हैं उनको आपको क्रॉस में डाल देना है, क्रॉस में डालना है। तो इस तरह से करोगे ना तो एक रबड़ का जैसे ये काम करेगा, रबड़ का जैसे काम करेगा खोलने में और बंद करने में। तो इस तरह से इस छोरों को आ, आ, जैसे क्रॉस में डाल लेना है और इस तरह से खींच लेना है। तो इस तरह से खींचोगे तो क्या होगा कि एक रबड़ जैसा ये बन जाएगा। और ये खींचते टाइम आप आपको खोलना है तो इस तरह से खींच के आप खोल लीजिए और बंद करना है तो इस तरह से आप इसको खींच लीजिएगा, दोनों छोर को खींचोगे तो आराम से बंद हो जाएगा। तो ये कि रबड़ जैसा काम करेगा, स्ट्रेचेबल बन जाएगा इस तरीके से। यदि आपके बच्चों की इस तरह का रबड़ भी इसका अंदर का ख़राब हो गया तो ये बहुत ही अच्छा सा वर्क करेगा। और यदि ख़राब नहीं हुआ है ना, जब भी डिज़ाइन में बहुत ही अच्छा लगता है, इस तरह से खींचते हैं तो आराम से ढीला हो जाएगा और बंद करेंगे तो टाइट हो जाएगा। इस तरह की प्रॉब्लम आपको आ रही है तो एक बार आप ये करके देखिएगा और आपके बच्चों के जो अंदर नाड़े डाले रहते हैं ना, वो बिल्कुल भी खोने वाले नहीं हैं। और कभी-कभी बार ऐसी प्रॉब्लम आती है कि एक छोर अंदर चला जाता है और एक छोर है जो बाहर रह जाता है, यानी इस तरह की प्रॉब्लम आती है। और फिर इन्हों में डालने में, नाड़े डालने में हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत भी आती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको आगे से नहीं होने वाली। जब भी आपको बंद करना है इस तरह से बंद कर दीजिए और खोलना है तो इस तरह से आपको खींच के खोल लेना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अब है नेक्स्ट टिप है, वह है इस तरह से साड़ी से लेके। साड़ी हो गई या भारी भारी जो हम लहंगा ओढ़नी बनवाते हैं वो हो गए। तो शादी का मौसम चल रहा है इस टाइम, शादी का सीज़न चल ही रहा है, तो इस तरह के भारी कपड़े हम पहनते ही हैं। साड़ी हो गया, लहंगा ओढ़नी हो गई, वो हम पहनते हैं। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको ज़रूर आती होगी क्योंकि वो थोड़े ज़्यादा मोटे लेयर में हो जाते हैं और फिर बाद में ये हमारी सेफ्टी पिन है जा नहीं पाती है। तो आपको क्या करना है, इस तरह का आपको ले लेना है सिंपली साबुन, और सिंपली साबुन लेकर उसमें इस तरह से आपको इसमें चला देना है साबुन में। एक दो बार, पाँच दो तीन बार चला दीजिएगा और फिर बाद में आप डाल के देखिएगा आपकी सेफ्टी पिन है बड़े आसानी से इसमें चले जाएगी, बिल्कुल भी इस तरह की दिक्कत नहीं आने वाली है। लेकिन हम ज़ोर ज़बरदस्ती से क्या करते हैं, इसमें डाल देते हैं और फिर बाद में ये हमारे कपड़ों में फंस जाती है सेफ्टी पिन। तो इस तरह की प्रॉब्लम ना आए उसके लिए आपको मोती ले लेना है और मोती है जो इसी सेफ्टी पिन में डाल देना है। तो फिर इस तरह से सेफ्टी पिन में आप मोती डाल के और फिर पहनोगे ना, चाहे साड़ी पहन रहे हो या आप अपना कोई सा भी भारी कपड़े पहन रहे हो, बेस पहन रहे हो, लहंगे ओढ़नी पहन रहे हो, या जैसे जैसे आप कोई सा भी बेस शादी में जो पहनते हैं ना, हम भारी वाला बेस पहनते हैं, उसमें इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। तो आपको इस तरह से मोती लगा के पहनना है और साबुन जरा ज़रूर लगा लेना है ताकि आपको सेफ्टी पिन लगाने में दिक्कत ना आए। कितना भी भारी आप लेयर लगा के पहनो, कितना भी भारी कपड़े हो, उसमें इस तरह से आप सेफ्टी पिन लगा सकते हो। इस तरह की प्रॉब्लम आपको दोबारा फेस नहीं करनी पड़ेगी। देख सकते हो कितनी लेयर में था, उसमें आसानी से आ गई है। और इस तरह की जो जड़ाव होता है ना, उसी में ही ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप भी ज़रूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है, वह है इस तरह से मास्क से लेके। तो इस तरह के मास्क सभी के अक्सर पड़े हुए हैं क्योंकि कोरोना गया है, तो इस तरह के मास्क ज़ाहिर सी बात है सभी के पास होंगे ही होंगे। तो इसका मैं बहुत ही अच्छा सा इस्तेमाल करने वाली हूँ, बहुत ही अच्छा सा ऑर्गेनाइज बनाने वाली हूँ। ऑर्गेनाइज क्या इसके अंदर मैं डाल के रखूँगी, वो बहुत ही अच्छा सा काम भी करेगा। तो इसको एक साइड से कट कर लेना है और ये दो से तीन लेयर में होता है, बिल्कुल पतली पतली लेयर में ये मास्क हमारा होता है क्योंकि इसके अंदर बिल्कुल बारीक बारीक छिद्र होते हैं और हम इसको लगाते थे तो इसके अंदर ज़ाहिर सी बात है कि हम सांस लेने में दिक्कत ना आए, इसलिए बारीक बारीक इसके अंदर छिद्र दिए हुए हैं तो हमें दिखते नहीं हैं। तो इसमें डाल देना है आपको टेलकम पाउडर। तो टेलकम पाउडर मैं क्यों डाल रही हूँ ये तो आप पूरा वीडियो देखोगे ना जब भी आपको समझ में आएगा। तो इसमें टेलकम पाउडर डाल देना है सिंपली। आप चाहो तो इसमें दो तीन लौंग भी डाल सकते हो ताकि आपके घर में नेगेटिविटी सा ना लगे और अच्छा रहे। तो इस पे ऊपर मैं रबड़ बैंड से बांध दे रही हूँ, रबड़ बैंड इस पे मुँह पे लगा देना है, बांध देना अच्छे से। और ये आपको हाथ पे मैं फटक के भी बता रही हूँ, बड़े आसानी से टेलकम पाउडर हाथ में ही निकला जा रहा है। इसका मतलब इसके अंदर छिद्र है और बड़े आसानी से इसकी खुशबू बाहर निकल आएगी। तो ये हमारे इस तरह से कपड़े रखे रहते हैं ना, हम एक जगह अलमीरा कबड़ में कहीं भी कपड़े रखते हैं तो रखे रखे क्या होता है कि एक बैड स्मेल सी आने लग जाती है, क्योंकि एक सीलन की वजह से भी बैड स्मेल आने लग जाती है। और कभी कभी बार क्या होता है कि हम एक बार ही कपड़ा पहनते हैं और हर बार इनको धो नहीं सकते। कई कपड़े ऐसे होते हैं कि हर बार हम नहीं धो सकते हैं, तो उन्हों के पास में इस तरह से आप टेलकम पाउडर रख दीजिए, हैंग कर दीजिए। अब आपके कपड़ों में बिल्कुल भी बैड स्मेल नहीं आएगी और बहुत ही अच्छी सी भीनी भीनी सी खुशबू आपके सभी कपड़ों में आ जाएगी जब भी आप पहनोगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप भी पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है, वह है इस तरह से नोट से लेके। इस तरह के नोट है ना जो कभी भी कभी बार क्या होता है कि हम मार्केट में कुछ भी लेने जाते हैं तो कोई नहीं लेना चाहता है, क्योंकि फटा हुआ नोट कोई नहीं लेना चाहता है। और हम इसका कुछ ऐसा जुगाड़ भी कर ले जाए ना, चिपका करके ले जाएँ जब भी पता चल जाता है, क्योंकि हम ज़्यादातर सेलो टेप से चिपकाते हैं, वाइट वाली सेलो टेप आती है ना उसी से चिपकाते हैं। तो वो क्या है, वो चिपका तो देते, चिपक तो जाता है, लेकिन वो एक शाइनिंग करने लगता है, शाइनिंग करने लगता है तो हमें दिख जाता है और पता चल जाता है कि यहाँ से नोट फटा हुआ है, ये नोट फटा हुआ तो वो लेते नहीं है। तो इस तरह से सेलो टेप ना लगाए, सेलो टेप की जगह मैं बहुत ही अच्छी सी आपको ट्रिक बताने वाली हूँ, उससे आप इसको चिपकाओगे ना तो बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा और बड़े आराम से आप उस नोट को बिल्कुल चला आओगे मार्केट से, मार्केट में। तो गाइस ये देखिए गाइस, इस तरह का मेरे नोट है, दस का नोट है, ये गला सा है और ये फटा सा भी नोट है। तो इसके ऊपर ही आपको मैं करके दिखाऊंगी, क्योंकि हमारे कई बार क्या है कि बहुत ज़्यादा सौ सौ पचास रुपये की इस तरह के नोट होते हैं ना, उस तरह में उनमें ये प्रॉब्लम आ जाती है और फिर वो नहीं चलता है तो हमारे आ, मतलब अंदर ही अंदर बहुत दुख भी होता है क्योंकि नहीं चलता है। तो आपको इस तरह की कैंडल ले लेनी है। कैंडल आप कोई सी भी ले लीजिएगा, मैं वाइट वाली लीजिएगा यदि आपके पास है तो वाइट वाली ही लीजिएगा। मेरे पास इस तरह की वाली थी, पिंक वाली कलर वाली है, तो इसको ही मैं करके दिखा रही हूँ। इस पर थोड़ा सा तिले लगा के इसको गर्म कर लेंगे और जहाँ कहीं भी ये फटा हुआ है ना उस पर इस उसको है ना इस पर आप अप्लाई करेंगे। तो इस तरह से आपको नीचे सरफेस पे रख देना है और इसको अप्लाई करना है गर्म करते और इसके अंदर जो लिक्विड है ना वो लगा देंगे तो उससे आराम से ठंडा होने के बाद में आपको चेक करना है, वो चिपक जाएगा और पता भी नहीं चलेगा कि हमारा नोट कहाँ से फटा हुआ था और बड़े आराम से आप मार्केट में इसको चलाए आओगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको ट्रिक ज़रूर पसंद आएगी और आप ज़रूर करके देखिएगा, आपको ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी ही करेगी। तो अब है नेक्स्ट टिप है, वह है नीम के पत्तों से लेके। नीम के पत्ते आप सभी को पता है कि एक एंटीसेप्टिक का काम करते हैं और ये बहुत ही अच्छे होते हैं हमारे स्किन के लिए, बालों के लिए, सभी के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो इसका मैं क्या करने वाली हूँ उसका तो पूरा वीडियो देखोगे ना जब भी समझ में आएगा। तो देखिएगा इसके पत्ते हैं ना वो सभी मैं निकालूंगी, पत्ते पत्ते निकालूंगी, इसकी डंडी अलग कर लूँगी। तो ये हमारे किचन में किचन में भी बहुत ही अच्छे से काम आते हैं, हमारी स्किन में भी और हमारे हेयर के लिए भी, तो कई चीज़ों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो इसका आज मैं क्या करने वाली हूँ ये आप पूरा वीडियो देखिए। तो ये गैस चला लेंगे और इसके ऊपर रख देंगे तवा और फिर बाद में इसमें डाल देंगे हम पत्ते और पत्तों को हल्का हल्का हम गर्म कर लेंगे, हल्का हल्का गर्म कर लेंगे और फिर बाद में इसको हम लगाने वाले हैं। मेरी बेटी की प्रॉब्लम आ गई है, जैसे गलसुए हो जाते हैं, मम्स भी बोला जाता है, तो प्रॉब्लम हो गई तो उसके लिए मैं इसको लगाऊँगी। तो वो एक तरह से स्वेलिंग से आ जाती है ना, जो हमारी लाल लार ग्रंथि होती है वो सूज जाती है अंदर से और स्वेलिंग से पैदा हो जाती है। तो उसमें ये बहुत ही अच्छे से हेल्प करेंगे। कई लोग घबरा जाते हैं, घबरा के डॉक्टर के पास ले जाते हैं और कई डॉक्टर तो उसकी है ना जो ऑपरेशन कर देते हैं, ऑपरेशन करके और एक छोटी सी बीमारी को बहुत बड़ा रूप दे देते हैं। तो वो इतनी बड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको आप घर पे ही ठीक कर सकते हो बड़े आराम से। नमक से सेकिए, करारे कराए और इस तरह से नीम के पत्ते लेके और उससे सिकाई करें आपके बच्चों के, जहाँ भी फूला हुआ है तो उसको लगा लोगे ना तो घर पे ही आप बड़े आसानी से ठीक कर लोगे। तो ये मैंने छोटा सा हैंकी लिया और उसमें डाल दिया मैंने गरम गरम पत्ते और अब मैं मेरी बेटी के लगा दूँगी, क्योंकि पहले मेरी बेटी बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ रखी थी तो मैंने इसको नमक से सिकाई की और करारे कराए, तो उसकी भी मैंने ऑलरेडी आपके पास वीडियो डाली हुई है, यदि आपने नहीं देखी हो तो देख के देख लीजिएगा। बड़े आसानी से आपके बच्चों को भी फ़ायदा हो जाएगा, बड़े आराम से एक से दो दिन में ही आपको फ़ायदा नज़र आ जाएगा। तो ये पत्ते मैं बाँध दूँगी और इसको जब तक ही रखना जब तक ये गर्म रहे और फिर ठंडे होने के बाद में आपको हटा लेना है, क्योंकि गलसुआ है जो ठंड की वजह से होता है, एक इन्फेक्शन से होता है। तो गैस ये इन्फेक्शन को बड़े अच्छे से दूर करता है। नीम के पत्ते आप सभी को पता है कि कोई सा भी इन्फेक्शन हो या स्किन वाला हो या कोई सा भी हो, उसको बड़े आराम से ठीक कर देता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको भी ये भी टिप ज़रूर पसंद आएगी और आपके बच्चों की इस तरह की प्रॉब्लम हो रही हो तो ये ज़रूर करके देखिएगा, आपके बच्चे को हंड्रेड परसेंट आराम मिलेगा ही मिलेगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप ज़रूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है, वह है इस तरह से जीन्स से लेके, जीन्स हमारे सभी पहनते हैं जेंट्स लोग और उनमें इस तरह से चैन लगी रहती है और इस चैन है ना, इसको खोलने बंद करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, जैसे अटकने लगती है ये। तो इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो आप भी मैं जो ट्रिक बता रही हूँ ना वो करके देखिएगा, आपको ये प्रॉब्लम नहीं फेस करने वाली, अटकने वाली और कई कई बार तो ख़राब भी हो जाती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं होएगी। तो आपके पैंट की चैन क्या कोई सी भी चैन हो, कोट की हो या पैंट की हो या पर्स की हो, कोई सी भी चैन हो, इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है तो जो मैं बताऊंगी वो करके देखिएगा। तो आपको क्या लेना है, Vaseline ले लेना है। इस तरह से सिंपली Vaseline सभी हम यूज करते हैं, सर्दियों का मौसम भी चल रहा है, होती है सभी के पास। तो इस तरह से Vaseline ले लेना है, हल्की सी आपको उंगली पे लगा लेना है, इस तरह से लगा लेना है। और फिर जहाँ भी आपकी जो चेन ख़राब हो रही है ना उस पर सिंपली इस तरह से आपको लगा देना है। कई लोग क्या करते हैं कि कैंडल भी यूज करते हैं तो कैंडल से भी ठीक होता है, लेकिन कैंडल से ज़्यादा अच्छा वर्क ये Vaseline करेगा, क्योंकि ये ज़्यादा अच्छे से वर्क कर रहा है, मेरे को इसमें ज़्यादा अच्छा वर्क नज़र आया। तो इस पर इस तरह से आपको चैन पे इसको Vaseline को लगा लेना है, चाहे आपकी पैंट की हो या कोट की हो या आपके पर्स की हो, किसी की भी चैन इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है ना तो बड़े आसान ठीक हो जाएगी। देखिए गाइस, मैं चैन को बंद करके दिखा रही हूँ, बड़े स्मूथली से ये खुल रही है, बंद हो रही है, अटक अटक के नहीं हो रही है। तो अटक अटक के होने लग जाती है तो इसका मतलब समझिए हमारी चैन ख़राब होने वाली है। तो उससे पहले ही आप ये अप्लाई ज़रूर कर लीजिएगा, आपकी चैन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और इस तरह की प्रॉब्लम आपको बिल्कुल भी फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप भी ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।
तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा ये tips एंड tricks का वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं रोज ही डेली शाम के पाँच बजे ये वीडियो डालती हूँ tips एंड tricks का। और आप कहाँ से और कौन से कोने से देख रहे हो, कौन से शहर से देख रहे हो, तो कमेंट करके बता सकते हो। और हाँ, यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में tips एंड ट्रिक के साथ। तो बाय एंड टेक केयर।